नमस्कार दोस्तों, मैं आर्यन शर्मा और आप लोग देख रहे हैं Aryan online classes. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा दसवीं के गणित का ncert बुक का जितने भी ऑब्जेक्टिव है, चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव आप लोग को हम बताते हुए जा रहे हैं। अगर आप लोग ये वीडियो का सीरीज नहीं देखे हैं, ज़रूर आप लोग जाके देख सकते हैं। इससे पहले जो वास्तविक संख्या वाला था उसमें भी हमने तीन वीडियो बना चुका, अगर आप लोग नहीं देखे हैं ज़रूर देखिएगा। और हाँ, बहुपद का ये दूसरा वीडियो है, इससे पहला वीडियो बन चुका है जिसमें हमने एक से लेके पच्चीस तक के सभी प्रश्नों को हल किया, बिल्कुल आसान तरीका और आसान भाषा में। तो ये जो 25 प्रश्न है आप लोग ज़रूर जाके देखेंगे, क्योंकि उसमें हमने सिर्फ बेसिक कॉन्सेप्ट जो था वो क्लियर किया है। और हाँ भाई, मैंने थंबनेल पे ये ज़रूर लिखा 50 में 50 लाना है इस बार, क्योंकि मैं आपको बता दूं जितने भी अध्याय है सभी अध्याय से हम आपको चुन चुन के जो इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव प्रश्न है वो सारा दे रहे हैं। इसलिए 25 में 25, 50 सॉरी 50 में 50 आप लोग 100% लाएंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए बिना वक्त गवाए हम लोग स्टार्ट करते हैं छब्बीसवें नंबर प्रश्नों से और देखते चलिए आप लोग। तो पिछले वीडियो में जो है 25 तक जो है प्रश्न हो चुके थे क्लियर। आज हम लोग देखेंगे छब्बीसवें नंबर प्रश्न। देखिए यहाँ पे दे रखा है बहुपद x square minus minus k x minus forty two का एक शून्यक माइनस दो है, एक शून्यक माइनस दो है तो के का मान होगा। तो यहाँ पे पूछ रहा है के का मान ज्ञात करना है। तो यहाँ पे क्लियर बता दिया जा रहा है कि एक शून्य माइनस दो दे रखा है, जहाँ पे x है वहाँ पे हम क्या करेंगे, माइनस दो को पुट करेंगे। ठीक है, चलिए यहाँ पे तो जगह नहीं, हम आपको लेके चलते हैं जगह पे, और वहाँ पे माइनस दो जो है एक्स स्क्वायर के जगह पे रख के इसका मान निकालते हैं, के का मान आराम से निकल जाएगा। चलिए दिखाते हैं। तो यहाँ पे आप लोग को क्या रखना है, जहाँ पे x है वहाँ पे माइनस दो रखना है। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे माइनस दो का होल स्क्वायर हो जाएगा, माइनस यहाँ पे k है तो k रखेंगे, और फिर यहाँ पे देखिए x है तो x है तो यहाँ पे क्या करेंगे हम माइनस दो रखेंगे, ठीक, और फिर माइनस फोर्टी टू है तो फोर्टी टू और बराबर की इस साइड में कुछ नहीं है तो ज़ीरो दे देंगे। अब यहाँ पे दो माइनस दो का स्क्वायर क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, माइनस यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस माइनस यहाँ ये माइनस और ये भी माइनस, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस का टू के, ठीक, और यहाँ पे माइनस क्या है फोर्टी टू इक्वल जीरो। अब यहाँ पे माइनस का फोर्टी टू है और यहाँ पे प्लस का फोर है, क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा टू के बराबर, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा टू के बराबर माइनस थर्टी एट हो जाएगा।
इक्वल जीरो, ठीक है। बयालीस में चार माइनस करेंगे थर्टी एट हो जाएगा। अब देखिए टू के बराबर हम लोग लिखेंगे, बराबर की साइड में थर्टी एट को भेज देंगे, माइनस में तो इधर आके क्या हो जाएगा प्लस में थर्टी एट। देन हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, के बराबर मान निकालना हम लोग को, तो के बराबर लिखेंगे और दो को इस साइड भेज देंगे, तो गुना में है दो, तो इधर आके क्या हो जाएगा भाग में, उन्नीस दूने क्या अड़तीस हो गया। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस हो जाएगा। अब देखिए दिखाते हैं आपको ऑप्शन में उन्नीस दे रखा या नहीं, तो यहाँ देखिए ऑप्शन ए में जो है उन्नीस आंसर राइट मिल रहा है, कहीं कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। आइए अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं सत्ताईस नंबर, और सत्ताईस नंबर बहुत ही ज़्यादा मस्त है, उसी प्रकार से कहीं कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। यहाँ पे है बहुपद x square minus plus four x minus four का एक शून्यक दो दे रखा है, तो के का मान ज्ञात, के का मान क्या होगा यही पूछा जा रहा है। सेम उसी प्रकार जिस प्रकार से छब्बीस नंबर प्रश्न में देखे उसी प्रकार से सत्ताईस नंबर प्रश्न में पूछा जा रहा है। यहाँ पे हम लोग को दे रखा है x square minus k x minus four, जहाँ पे x है तो वहाँ पे हम लोग दो रखेंगे, मतलब यहाँ पे हो जाएगा दो का स्क्वायर और प्लस टू, यहाँ पे टू के हो जाएगा, ठीक है, x के जगह पे टू रखना है, ठीक है, माइनस का फोर तो माइनस का फोर, कहीं कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे देखिए ये four plus two k minus four equal zero दे देंगे, ठीक है, और ये माइन प्लस का फोर एक माइनस का फोर कट गया, बच गया क्या टू के बराबर जीरो, तो के बराबर क्या हो जाएगा जीरो, क्योंकि ये कि दो जो है इधर जाएगा भाग में हो जाएगा और भाग में किसी भी संख्या हम जीरो से भाग देते हैं तो जीरो ही आता है, ठीक है, इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। ठीक, आइए अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं उनतीस नंबर। सेम उसी प्रकार से उनतीस नंबर प्रश्न को हम लोग ध्यान से देखते हैं और समझते हैं किस प्रकार इसको हल करते हैं। बिल्कुल आसान तरीका से आप लोग को हल करने का बताते हैं, ठीक है, ताकि आप लोग बोर्ड परीक्षा में ना गर्दा छोड़ा दीजिएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे कह रहे हैं एम के किस मान के लिए माइनस फोर बहुपद दे रखा है x square minus x minus two m plus two के एक शून्यांक है। देखिए सबसे पहले तो इसको हम लोग क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। जहाँ पे x है वहाँ पे फोर लिखना होगा, जहाँ पे x है वहाँ पे फोर लिखना होगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पे ये सॉल्व नहीं होगा इसलिए हम इसको दूसरी जगह लेके चलते हैं। ये वाला समीकरण जो दे रखा है यहाँ पे, ये वाला, इसके जगह जहाँ पे x है वहाँ पे हम लोग को माइनस फोर रखना होगा, तब हम लोग को जाके m का मान निकल जाएगा, ठीक है। यही कह रहा है m के किस मान के लिए माइनस फोर बहुपद x square minus x minus two m, two m plus two का एक शून्यांक है। बिल्कुल आप लोग को समझाते हैं, ठीक है। यहाँ से दूसरी जगह लेके देखिए, जहाँ पे x है वहाँ पे आप लोग को क्या रखना है, माइनस का फोर रखना है, क्योंकि प्रश्न में शून्यक दे रखा है माइनस का फोर। यहाँ पर रखिए माइनस का फोर का स्क्वायर हो गया, माइनस है और यहाँ पे पहले से माइनस है तो माइनस फोर, ठीक है। अब माइनस ये जो का तो उतार देंगे, ठीक है, टू एम प्लस टू लिख देंगे, कोई दिक्कत नहीं। हालांकि वहीं पे हम सॉल्व करते ज़्यादा आप लोग को समझ में आता, लेकिन वहाँ पे जगह नहीं था, थोड़ा सा लॉन्ग टाइप से हो जाता है। यहाँ पे देखिए मैं ये सोलह माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस फोर, ठीक है, फोर। अब यहाँ पे बाकी ज्यों का तो उतार देंगे, प्लस माइनस ये गुना हो जाएगा तो माइनस का टू हो जाएगा, इक्वल कुछ नहीं तो ज़ीरो दे देंगे। और ये सोलह चार कितने हो जाते हैं, बीस हो जाते हैं, बीस। बाकी चीज़ जो है सो उतार देना है, two m minus two equal zero. Then यहाँ पे ये देखा जाए ये दोनों बीस प्लस में है और माइनस का दो है, इधर ले आने के बाद ये माइनस में अट्ठारह आ जाएगा, ठीक है, ये माइनस टू एम और ये बराबर इधर जो है इधर बराबर किस साइड में आएगा तो माइनस का अठारह आ जाएगा। यहाँ पे यदि माइनस करते हैं तो प्लस का अठारह आएगा, लेकिन बराबर किस साइड में भेजेंगे तो माइनस का अठारह हो जाएगा। माइनस माइनस कैंसिल हो गया और दो नमा अठारह हो गया, ठीक है। तो m बराबर क्या आ जाता है नौ। अब आइए आंसर पे हम आपको दिखाते हैं क्या दो नमा अठारह, m का मान अठारह है या नौ, सॉरी m बराबर नौ है या नहीं। देखिए तो यहाँ पे देखेंगे आप लोग को ऑप्शन सी जो है मिल जाता है, यहाँ पे नौ आंसर है। तो किस प्रकार करना है, यहाँ पे x जो है फोर माइनस फोर जो है x के जगह पे रख देना है, जो मान आएगा वो आंसर हो जाएगा, ठीक है। आइए उसी प्रकार से हम लोग ये वाले प्रश्न को देखते हैं जो उनतीस नंबर प्रश्न है, ठीक है। यहाँ पे कह रहा है x square plus four x plus four के शून्यक शून्यक निम्नलिखित में कौन है, ठीक है। यही पूछा जा रहा है, बिल्कुल आसान है, कहीं कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे कहीं कोई दिक्कत नहीं। देखिए सिंपल सी बात है और आसान भी है, ठीक। यहाँ पे देखिए ये जो दे रखा है x square plus four x plus four ये दे रखा है। यदि हम इसको एक्स ए प्लस बी के होल स्क्वायर पे तोड़ें तो क्या हो जाता है, देखिए इसको यदि तोड़ा जाए तो two x plus two x लिख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। यहाँ पर यदि हम लोग लिखते हैं a square plus two a b plus two a b plus b square पे लिखते हैं तो क्या हो जाएगा, इसको तो हम लोग ऐसे लिखे, मतलब x इसका लिखे x प्लस टू का होल स्क्वायर, ठीक है, x प्लस टू का होल स्क्वायर मतलब बराबर क्या हो जाएगा x प्लस टू, इसको लिख सकते हैं x प्लस टू ये लिख सकते हैं। देन इस प्रकार से यहाँ देखिए x plus two x plus two बराबर इक्वल जीरो, तो x प्लस टू बराबर जीरो, तो x बराबर क्या माइनस का दो, फिर दूसरा बार भी माइनस का दो ही आएगा, एक्स प्लस टू बराबर जीरो तो एक्स बराबर माइनस का दो, तो माइनस का दो और माइनस का दो निकलेगा इसका आंसर। देखिए कितना नंबर है, सी नंबर सही हो जाएगा, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। समझ में आ गई बात, कहीं कोई दिक्कत नहीं। यदि नहीं आया तो इसी प्रकार से दो तीन सवाल दे रखे हैं, ठीक है, उसमें से सभी में से किसी ना किसी सवाल में आसानी पर आसान तरीका से आप लोग को समझ में आ जाएगा, समझे। चलिए देखते हैं इकतीस नंबर प्रश्न देखिए, सॉरी तीस नंबर प्रश्न, हाँ तीस नंबर प्रश्न देखिए, थोड़ा सा यहाँ पे देखा जाए। तीस नंबर प्रश्न में कह रहा है x square minus five x plus six के शून्यांक, इसका शून्यांक ज्ञात करना है। तो समझिए बिल्कुल आसान है, इसका शून्यांक ज्ञात करेंगे तो क्या हो जाएगा, इसका गुणनखंड कर लीजिए, क्या लिखेंगे x square plus sorry minus ना, हाँ माइनस दे रखा, minus three x minus two x और प्लस का छः, ठीक है, इसका गुणनखंड कर लिए। आप लोग अच्छी तरह से द्विघात से बहुपद वाला बहुपद वाला अध्याय नहीं पढ़े होंगे तो ज़रूर आप लोग को जो है पढ़ना चाहिए, क्योंकि मैंने एनसीईआरटी का संपूर्ण टेंथ वाले एनसीईआरटी गणित का संपूर्ण क्लास करवा दिया है बिल्कुल फ्री में और कहीं कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे कॉमन लेना है, कॉमन इस दोनों में लेंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स कॉमन आ गया, फिर यहाँ पे एक्स, एक्स माइनस थ्री हो जाएगा और थ्री गुना एक्स तो थ्री एक्स। अब यहाँ पे माइनस दो ले लीजिए कॉमन, ठीक है, अंदर क्या बच जाएगा एक्स और ये प्लस का three, sorry plus minus minus, हाँ यहाँ पे तो माइनस हो जाएगा, यहाँ पे माइनस हो जाएगा, यहाँ पे माइनस थ्री। अब देखिए एक अंदर वाला ले लेना, एक बाहर वाला लेना, बाहर वाला क्या है एक्स माइनस टू, ये दोनों, ठीक है, और एक अंदर वाला है, अंदर वाला क्या है एक्स माइनस थ्री। तो इस प्रकार से इसका शून्यक निकाला जाए तो बराबर करके जीरो कर दीजिए, x minus two equal zero, तो एक्स बराबर एक्स बराबर दो। उसी प्रकार से इधर x बराबर क्या हो जाएगा तीन निकल के आ जाएगा, दो और तीन, कौन सा है आंसर सही, सी हो जाएगा। तो बिल्कुल आप इस चीज़ को समझ गए, इसको पहले मिटा लेते हैं और उसके बाद अगला सवाल हम देख, देखते हैं इकतीस नंबर, ठीक है, इसको पहले मिटाना चाहिए। क्या भाई साहब आप लोग को यदि समझ में नहीं आ रहा होगा तो यार कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना कि सर मुझे समझ में नहीं आया, तो और मैं डीपली चाहूँगा आप लोग को अलग अलग क्वेश्चन करके ही बताएं तो बेटर होगा, ठीक है। आइए देखते हैं ये वाला प्रश्न, इकतीस नंबर प्रश्न, ठीक है, इकतीस नंबर प्रश्न बहुत आसान है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। चलिए देखते हैं इकतीस नंबर। इकतीस नंबर में है x square three x square minus twelve एक शून्यांक है। तो देखिए सिंपल सी बात समझते चलिएगा आप लोग, यहाँ पे ज़्यादा कुछ है नहीं। थ्री एक्स स्क्वायर है, इसको पहले मिटा लेते हैं, three x square minus twelve, तो थ्री X square minus twelve equal zero देंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री एक्स स्क्वायर माइनस बारह को इस साइड ले आएंगे, बराबर की साइड भेज देंगे तो क्या हो जाएगा, बारह प्लस का हो जाएगा, ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे देखिए ये तीन चौके बारह, मतलब एक्स स्क्वायर बराबर चार हो गया, स्क्वायर है तो इस साइड में भेज देंगे स्क्वायर को, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, रूट अंडर फोर, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा दो, प्लस माइनस दो, और प्लस माइनस दो कहाँ है आंसर देख लीजिए, प्लस माइनस दो, ये ये नंबर राइट आंसर हो जाएगा। उसी प्रकार से हम लोग देखेंगे ये बत्तीस नंबर प्रश्न को, ठीक है, पहले इसको पहले इससे पहले इसको मिटा लेते हैं, इसको मिटाना ज़रूरी है, आप लोग समझ रहे होंगे अच्छी तरह से, कहीं कोई दिक्कत नहीं। इसी तरह का और सारे दो चार सवाल हमने इसमें सेट किया है, कहीं कोई दिक्कत नहीं। चलिए देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे है ये बत्तीस नंबर प्रश्न में है एक्स स्क्वायर माइनस फाइव, तो एक्स स्क्वायर क्या, एक्स बराबर क्या ली, एक्स स्क्वायर बराबर ली इक्वल जीरो कर दीजिए, एक्स एक्स स्क्वायर बराबर फाइव लिख देंगे, प्लस माइनस में तो इधर आ क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा। देन एक्स बराबर क्या हो जाएगा, रूट अंडर फाइव हो जाएगा, एक plus minus root under five हो जाएगा, एक बार प्लस में एक बार माइनस में, पाँच कहाँ है, सॉरी ये तो नहीं, ये गलत हो जाएगा, ये नहीं, ये ये सही है, एक बार प्लस में एक बार माइनस में, इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। सेम उसी प्रकार से अगला सवाल देखिए आ जाए। अगला सवाल है एक्स स्क्वायर माइनस थ्री का बहु शून्यांक होगा, तो x square three, x square three equal zero, तो एक्स इक्वल क्या हो जाएगा, सिर्फ थ्री, एक्स स्क्वायर बराबर सिर्फ थ्री, तो एक्स बराबर स्क्वायर है इधर आके क्या हो जाएगा, रूट हो जाएगा, एक बार प्लस में हो जाएगा आंसर, एक बार माइनस में हो जाएगा इसका शून्यांक, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। उसी प्रकार से आइए हम लोग चौंतीस बे नंबर प्रश्न को समझते हैं, जो कि थोड़ा सा बड़ा दे रखा ना, कोई दिक्कत नहीं, समझ जाएगी। यहाँ पे चौंतीसवें नंबर में कह रहा है यदि बहुपद a x square plus a x plus b के शून्यांक ए बी हो तो अल्फा और बीटा का मान ज्ञात कीजिए। मतलब शून्यांक जो है अल्फा और बीटा, मतलब ये मेरे दोस्त शून्यांकों का योग बराबर क्या होता है, माइनस बी बाय ए होता है। तो यहाँ पे देखिए ये हो गया ए और ये बी और ये हो गया सी, तो माइनस बी के जगह पे क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, एक्स के गुणांक क्या है, ए है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। देन यहाँ पे एक्स का गुणांक क्या है, सी, तो ए का जगह क्या है, सी दे रखा है, तो सी हो जाएगा, ए माइनस सी कहाँ है, ये बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा।
आइए उसी प्रकार से हम लोग पैंतीसवें नंबर प्रश्न को देखते हैं। पैंतीसवें नंबर में कह रहा है यदि बहुपद पी एक्स बराबर x square minus two x plus five के शून्यांक अल्फा और बीटा हो तो अल्फा और बीटा का मान ज्ञात करें। तो भाई साहब आप लोग को याद होगा अल्फा इंटू बीटा बराबर होता है C by A, C by A होता है, ठीक है, सी बाय ए होता है। तो सी क्या है यहाँ पे पाँच है, कांस्टेंट नंबर, फाइव बाय ए का मान क्या है कुछ नहीं तो एक, तो मतलब पाँच। आंसर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। उसी प्रकार से आइए अगले प्रश्नों की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न छत्तीस नंबर, और छत्तीस नंबर कह रहा है four x square minus four x plus one के शून्यांकों का योग होगा, शून्यांकों का योग होगा। छत्तीस नंबर प्रश्न में शून्यांकों का योग, तो शून्यांकों का योग बराबर क्या होता है, माइनस बी बाय ए होता है ना। तो यहाँ पर देखिए माइनस ये हो गया ए और ये बी और कांस्टेंट नंबर सी, तो माइनस बी तो माइनस का माइनस ये पहले से माइनस, यहाँ भी माइनस, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस फोर, और ए का मान क्या है चार है, यहाँ पे ए का मान क्या है चार है, तो चार बटे का चार, चार चार खत्म, कैंसिल हो गया, एक हो गया आंसर। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। आइए उसी प्रकार से हम लोग सैंतीसवें नंबर प्रश्न को देखते हैं, और सैंतीसवें नंबर प्रश्न में देखिए कह रहा है यहाँ पे four x square minus four x plus one के शून्यांकों का शून्यांकों का गुणनफल, मतलब alpha into beta, alpha into beta पूछ रहा है। तो आप लोग को पता है कि शून्यांकों का गुणनफल बराबर क्या होता है, सी बाय ए होता है। तो सी यहाँ पर देखिए सबसे पहले ए बी और सी, तो सी बाय एक, सी का मान एक और ए का मान चार, एक बटे चार। कौन सा आंसर सही होगा, सी वाला राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आइए इसी प्रकार से हम लोग चलते हैं अगले प्रश्नों को और अगला प्रश्न देखते हैं क्या दे रखा है। यहाँ पे देखा जाए अड़तीसवें नंबर प्रश्न, अड़तीसवें नंबर प्रश्न कह रहा है यदि द्विघात बहुपद पी एक्स बराबर दे रखा है two x square plus three x minus four के शून्यांक ए तथा बी हो तो अल्फा और बीटा का मान ज्ञात करें, अल्फा और बीटा का मान ज्ञात करें। तो अल्फा प्लस बीटा मतलब शून्यांकों का योग कह रहा है, तो माइनस बी बाय ए होता है शून्यांकों का योग। यहाँ पे देखा जाए ये हो गया ए और ये हो गया बी और ये हो गया सी, तो माइनस बी तो मतलब माइनस तीन, माइनस तीन बाय ए का मान क्या है दो है, तो दो देंगे, सिंपल सी बात है, तीन माइनस तीन बाय दो, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। अगले प्रश्न, अगला प्रश्न हम लोग आ चुके हैं कहाँ पे, उनचालीस नंबर, और उनचालीस नंबर में देखिए थोड़ा सा आप लोग को यहाँ पे जो है ध्यान देने वाला बात करना होगा, ठीक है, नहीं तो नहीं समझ में आएगा। यहाँ पे यदि अल्फा ए अल्फा और बी, अल्फा बीटा, अल्फा बीटा बहुपद x square minus a A into x plus one minus b के शून्यांक हो तो alpha into alpha plus one और बीटा प्लस वन का मान ज्ञात करना है। तो बिल्कुल समझिए, इसको सबसे पहले तो व्यापक रूप में लिख लेंगे। ये एक्स स्क्वायर है तो इसको यदि हम लोग व्यापक रूप में लिखें तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर, ध्यान से समझिएगा, x square minus a x, ये गुना होगा ए एक्स और यहाँ पे ए एक्स गुने ए, तो क्या हो जाएगा, प्लस का प्लस माइनस माइनस तो ए, ठीक है, ए और माइनस का बी, ये हो गया व्यापक रूप। और यहाँ पे पूछा जा रहा है ये अल्फा, इसको यदि सॉल्व किया जाए अल्फा प्लस वन और बीटा प्लस वन, यदि इसको सॉल्व करते हैं तो क्या हो जाता है, अल्फा प्लस बीटा, ये अल्फा प्लस बीटा गुना हुआ, गुना करेंगे प्लस प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा, अल्फा फिर प्लस बीटा प्लस एक, ये हो गया। यदि इसको सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे देखिए अल्फा इंटू बीटा, यदि अल्फा इंटू बीटा देखा जाए तो क्या है, ये देखिए ये वाला जो मैंने लिखा यहाँ पे, मैं कलर चेंज कर लूँ पहले तब आप लोग को समझ में आएगा। ये वाला जो है एक्स स्क्वायर, ये ए हो गया और यहाँ से यहाँ ये बी हो गया, ठीक है, और ये सी हो गया, ये सी हो गया। यहाँ पे देखिए alpha into beta, x alpha into beta बराबर होता है सी बाय ए। यहाँ पे सी ए माइनस बी जो है, यहाँ पे माइनस ए और B, minus A minus B जो है सी हो गया। ए का मान क्या है, कुछ नहीं तो एक है, ठीक है। तो यहाँ पे देंगे अल्फा इंटू बीटा की जगह पे माइनस अल्फा और माइनस बीटा, मतलब A minus B, alpha into beta A minus B निकल के आया, प्लस अल्फा का मान क्या है, प्लस अल्फा का मान प्लस ए, यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक है, प्लस एक, एक है तो एक देंगे, तो माइनस और प्लस खत्म, और यहाँ पे बच गया, बच गया एक और माइनस बी, एक और माइनस बी लिख देंगे। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। कुछ बच्चे को यदि समझ में नहीं आ रहा टेंशन मत लें, क्योंकि आगे भी हम इस तरह के सॉल्यूशन करने वाले हैं, ठीक है। एक सवाल नहीं, बहुत सारे सवाल आप लोग को देखने को मिलेगा। तो ये है चालीस नंबर प्रश्न, और चालीस नंबर प्रश्न देखिए यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, टेंशन नहीं लेना मेरे भाई, ठीक है। देखिए यहाँ पे चालीस नंबर प्रश्न में दे रखा है, क्या कह रहा है, यदि द्विघात बहुपद x square minus three x minus four के शून्यांक अल्फा और बीटा हो तो alpha B alpha plus beta plus alpha into beta का मान होगा। बिल्कुल आसान है, यहाँ आप देखिए लिखेंगे अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस बी बाय ए, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस तीन और यहाँ पे भी माइनस है और यहाँ पे भी माइनस होता है तो तीन हो जाएगा। एक नीचे यहाँ पे ए का मान एक है, एक तो नीचे लिखा नहीं जाता है, कोई बात नहीं, तीन आ गया। यदि अल्फा प्लस बीटा का मान देखा जाए, अल्फा और बीटा, अल्फा प्लस बीटा बराबर तीन निकल के आ गया, तो अल्फा इंटू बीटा का मान देखा जाए सी बाई ए, सी का मान कितना है चार, तो माइनस का चार, ए का मान कुछ नहीं, एक तो कुछ नहीं, नीचे में लिखो या ना लिखो कोई बात नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर देखा जाए अल्फा और बीटा, अल्फा और बीटा का मान क्या देंगे तीन, सॉरी यहाँ पे लिखते हैं हम ये वाला अल्फा प्लस बीटा और प्लस अल्फा इंटू बीटा, तो अल्फा प्लस बीटा बराबर आ गया तीन, और यहाँ पे प्लस लगा हुआ है तो प्लस लगाएंगे, और अल्फा इंटू बीटा बराबर माइनस चार आ गया है, माइनस चार लिखेंगे ये वाला, ठीक है। प्लस माइनस हो जाएगा माइनस, ठीक है, तीन माइनस चार तो की हो जाएगा माइनस का एक। अब देखिए माइनस का एक आंसर है कहाँ है, डी में, राइट आंसर डी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस चालीस तक के प्रश्नों को हल किए हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो को लेके, तब तक के लिए बाय, जय हिंद जय भारत। और हाँ, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना है, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे मोटिवेट करता है एक नई वीडियो बनाने के लिए। तब तक के लिए बाय, जय हिंद जय भारत।